स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार दीदी। अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सबसे पहले दीदी हमारे प्रेरणा टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको स्वयं सहायता से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी यहाँ उपलब्ध रहेगी और सच्ची। कोई हमारे वीडियो पे फेक वीडियो नहीं रहता दीदी, रियलिटी ही रहती है। तो तुरंत हमारे Prerana tv Channel पर सब्सक्राइब कर लीजिए और नए नए योजनाओं के बारे में जानकारी प्राप्त करते रहें। जी हाँ, स्वयं सहायता से जुड़ी। तो चलिए दीदी, ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। नाबार्ड ने उत्तराखंड को दी दो हज़ार पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए की सहायता। जी हाँ, नाबार्ड ने उत्तराखंड को दी दो हज़ार पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए की सहायता। नाबार्ड ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में प्रदेश को दो हज़ार पाँच सौ चौवन दशमलव तिरपन करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की है, जिसमें दो हज़ार पाँच सौ पैंतालीस दशमलव पचास करोड़ रुपए का ऋण तथा नौ दशमलव तीन करोड़ रुपए का अनुदान शामिल है। यह पिछले वर्ष के मुकाबले चौदह दशमलव तीन फीसदी ज़्यादा है। नाबार्ड ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में प्रदेश को दो हज़ार पाँच सौ चौवन दशमलव तिरपन करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की है, जिसमें दो हज़ार पाँच सौ पैंतालीस दशमलव पचास करोड़ रुपए का ऋण तथा नौ दशमलव तीन करोड़ रुपए का अनुदान शामिल है। यह पिछले वर्ष के मुकाबले चौदह दशमलव तीन फीसदी ज़्यादा है। पिछले साल नाबार्ड ने प्रदेश को दो हज़ार दो सौ चालीस दशमलव तीस करोड़ की वित्तीय सहायता दी थी। नाबार्ड के मुख्य महाप्रबंधक डॉक्टर ज्ञानेंद्र मणि ने बताया कि इस वित्तीय वर्ष की सहायता का मुख्य हिस्सा एक हज़ार तीन सौ बावन दशमलव छियासी करोड़ रुपए विभिन्न बैंकों को कम ब्याज पर दिया जाएगा, जिसमें नौ सौ छब्बीस दशमलव पच्चीस करोड़ रुपए का अल्पकालीन पुनर्वित्त, चार सौ छब्बीस दशमलव इकसठ करोड़ रुपए का दीर्घकालीन पुनर्वित्त शामिल है। इसके अलावा छः सौ पचपन करोड़ रुपए उत्तराखंड राज्य सहकारी बैंक और उधम सिंह नगर जिला सहकारी बैंक को सीधी पुनर्वित्त सहायता के रूप में प्रदान किया गया है।
आधारभूत ढांचा विकास निधि आर आई डी एफ और वेयर हाउस ढांचा निधि डब्ल्यू आई एफ के तहत राज्य सरकार को पाँच सौ सत्ताईस दशमलव बत्तीस करोड़ रुपए की सहायता प्रदान की गई है। वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के दौरान नाबार्ड की ओर से आर आई डी एफ एवं माइक्रो इरिगेशन फंड के अंतर्गत एक सौ चौरानवे नए प्रोजेक्ट स्वीकृत किए गए। नाबार्ड ने पहली बार माइक्रो इरिगेशन फंड प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत चौदह दशमलव पचासी करोड़ रुपए का ऋण उत्तराखंड राज्य के विभिन्न जिलों के एक सौ तिरसठ चाय बागानों में एक सौ तिरसठ चाय बागानों में सिंचाई और फर्टिगेशन प्रबंधन के लिए स्वीकृत किया गया है। बताया कि नाबार्ड की कृषि क्षेत्र को बढ़ावा देने की योजनाओं के तहत वर्ष 2020-21 के दौरान आदिवासी विकास निधि के अंतर्गत देहरादून जिले के चकराता विकासखंड में एक नया प्रोजेक्ट भी शुरू किया है। उन्होंने अगले वित्तीय वर्ष में और बेहतरी की उम्मीद जताई। आप सभी दीदियों से हमारा विनम्र निवेदन है दीदी, आप हमारे सभी वीडियो को, जी हाँ दीदी, सारे वीडियो को देखा कीजिए, तभी आपको स्वयं सहायता से जुड़ी हर प्रकार की जानकारियाँ उपलब्ध रहेंगी। अगर अभी-अभी आपने हमारे चैनल पर सब्सक्राइब किया है तो मेरे पहले वाले वीडियो को आप देख सकती हैं। जी हाँ दीदी, जो मैंने पहले वीडियो डाले हैं वो काफ़ी जानकारी युक्त है। स्वयं सहायता कैसे बनती है, स्वयं सहायता से क्या लाभ हैं, क्या फ़ायदे हैं, हम कौन सी नौकरियाँ पा सकते हैं और समूह क्या है, ग्राम संगठन क्या है, सी एल एफ क्या है, ये कैसे चलाए जाते हैं, इसके प्रबंधन क्या है, ये सारे वीडियो अगर आप देख लेंगी तो स्वयं सहायता समूह के बारे में अच्छे से आप लोग जान जाएंगी। तो कोशिश कीजिए दीदी, जब भी आपको समय मिले तो हमारे सारे वीडियो को देख सकती हैं। हमारे वीडियो में कोई फेक वीडियो नहीं है दीदी, रियलिटी है। जैसे समूह चलाए जाते हैं, जैसे ग्राम संगठन चलाए जाते हैं, जैसे सी एल एफ चलाए जाते हैं, जो इसके नियम हैं आपको वही वीडियो मिलेंगी। तो आप सभी से निवेदन है कि सारे वीडियो हमारा देखा कीजिए दीदी, तभी आपको समूह कैसे चलाना है, ग्राम संगठन कैसे चलाना है, सी एल एफ कैसे चलाना है, इसके क्या नियम हैं, इस नियम को पालन करते रहना है। क्योंकि जब तक आप लोग सभी सभी दीदियाँ जब तक नहीं पालन करेंगी तो ना तो ग्राम संगठन चल पाएगा, ना तो सी एल एफ चल पाएगा और ना ही हमारा समूह चल पाएगा। समूह चलाने के लिए पंचसूत्र का पालन करना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैं हर वीडियो में बताती हूँ, इस वीडियो में भी बता रही हूँ। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, ये एक संजीवनी का काम करता है दीदी। हमारे समूह का बहुत बड़ा मंत्र है। इस मंत्र को अगर आप याद करेंगी और इसको भली भांति मन से एकदम पूरा भी करेंगी, इस मंत्र को जपिए ही नहीं, वाकई में निभाइए, बैठक वाकई में कीजिए और बचत भी कीजिए। कोशिश करिए समय समय पे मूलधन ब्याज वापस करने के लिए, फिर जो दीदियाँ नहीं लिए उनको दिलाने की कोशिश कीजिए और लेखा जोखा भी कराते रहिए, क्योंकि रिकॉर्ड का होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब तक आपके समूह का रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहेगा और लेखा जोखा अच्छा नहीं रहेगा तो आगे चलकर आपके बचत के पैसे फंस सकते हैं, ब्याज के पैसे फंस सकते हैं, मूलधन के पैसे फंस सकते हैं। तो अगर आप लेखा जोखा अच्छे से समूह की बैठकों में जाइए, सभी दीदियों से कहना है, अगर आप चाहे समूह के सदस्य हों, चाहे अध्यक्ष हों या लेखपाल हो, जो भी आप हों, आप लोग को चाहिए कि रजिस्टर को अच्छे से लिखवाएं बुक कीपर से। जी हाँ, बुक कीपर से अच्छे से लिखवाएं। अगर लिखने में हो रही है दिक्कत तो हमारे Prerana tv Channel पर आकर वीडियो देख सकते हैं। रोकड़ बही कैसे लिखना है, कार्यवाही कैसे लिखना है, बचत पुस्तिका लिखना है, ऋण पुस्तिका कैसे लिखना है, आके देख सकते हैं और अच्छे से रजिस्टर को लिखाएं। क्योंकि जो आज आप लोग बचत कर रहे हैं, दस पैसे का बचत कर रहे हैं, बीस रुपये का बचत कर रहे हैं, अगर लेखा जोखा नहीं रहेगा तो आगे चलकर यह पैसा आपको नहीं मिल पाएगा, आगे चलकर डूब जाएगा। तो सो लोग कहते हैं कि समूह ख़राब है। समूह नहीं ख़राब रहता, हमारे हम खुद ख़राब रहते हैं, क्योंकि हम नियम का पालन खुद नहीं करते हैं। तो जब आप नियम का पालन करेंगी तो आपका समूह बिगड़ेगा ही नहीं। नियम के अनुसार आप बैठक करेंगी, बचत करेंगी, लेखा जोखा करवाएंगी, तब तो आपको पता रहेगा कि आपका बचत कितना है और समय पे कितना वापसी हो रहा है, मूलधन कितना वापसी हो रहा है। आगे चलकर तब आपका सारा पैसा मिलेगा। तो आप सभी अपना अगर भलाई चाहती हैं, अपने समूह की भलाई चाहती हैं, तो पंचसूत्र का मंत्र याद कर लीजिए और उसको अच्छे से निभाइए भी। तो चलिए दीदी, आज की वीडियो में इतना ही। नमस्कार।